अस्सलाम वालेकुम students, welcome to campus.pk। First year biology की क्लास में मैं तमाम स्टूडेंट्स को welcome करता हूं। उम्मीद है तमाम स्टूडेंट्स खैरियत से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे और स्टडी भी कर रहे होंगे साथ ही। आज इसी तरह हम इस स्टडी को कंटिन्यू करते हुए नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो कि चैप्टर नंबर 2 से होगा, पॉलीसैकेराइड। तो बायोलॉजी पार्ट 1 से आज चैप्टर 2 का जो टॉपिक होगा पॉलीसैकेराइड। इससे पहले हम लोग डिस्कस कर चुके हैं बच्चों मोनोसैकेराइड्स को और ओलिगोसैकेराइड्स को। कल मैंने आप लोगों को सिखाया था स्ट्रेट चेन से रिंग स्ट्रक्चर कैसे बनता है, वो चेन जो कि सीधी थी पहले वो घूम कैसे जाती है, बेंड कैसे होती है। बेसिकली बेंड होती है ना, बेंड होती है, बेंड होके फिर जो है वो रिंग बना देती है। अब हम उससे अगले स्टेप पे जा रहे हैं। अब हम जो है ना बहुत बड़ी बड़ी शुगर्स बनाने जा रहे हैं जिनके अंदर बहुत ज़्यादा मोनोसेकेराइड के यूनिट्स प्रेजेंट होंगे। मीन एक बड़ी शुगर के अंदर हज़ारों छोटी छोटी मोनोसेकेराइड्स के यूनिट्स प्रेजेंट होंगे, उनको हम पॉलीसेकेराइड का नाम देते हैं, पॉलीसेकेराइड का नाम देते हैं। चलें जी स्टूडेंट्स, मुझे आप लोगों ने कल ये भी याद करवाना है कि जो आप लोगों का टेस्ट लिया गया था चैप्टर नंबर 1 का वो चेक किया जाए, और साथ ही कोई और क्वेश्चन तो मुझसे कर सकते हैं। मोनोसेकेराइड में एल्डो ग्रुप नहीं है, एल्डो ग्रुप से ही तो लगता है। मोनोसेकेराइड में एल्डो और कीटो दो तरह के ग्रुप्स लग सकते हैं। चलें जी, अब तमाम स्टूडेंट्स इधर फोकस करेंगे। कुछ क्वेश्चंस आपसे हैं, उसके बाद कुछ क्वेश्चंस आप मुझसे कर सकते हैं। चलें जी, पहला क्वेश्चन है मेरा, मुझे ये बताएं बच्चों, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड किन को जोड़ता है? ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड किन को कंबाइन करता है या किन को जोड़ देता है? हरी अप। जब आपको ये पता चल जाएगा कि ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड किस किस में जोड़ता है तो आपको आज का टॉपिक समझने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। तो जो मैं क्वेश्चन करूंगा सिर्फ उसका जवाब देंगे आप लोग। तो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कल सिखाया था, बताएंगे तमाम स्टूडेंट्स ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड्स किस किस को जोड़ता है। जोड़ता मीन कंबाइन करता है। हाँ जी, किसको जोड़ता है? Very good. Glycosidic bonds बच्चों दो मोनोसेक्राइड्स को जोड़ता है, कार्बन और ऑक्सीजन के जरिए दो मोनोसेक्राइड्स को जोड़ता है। क्लियर? तो ये जो बच्चे मोनोसेक्राइड्स कह रहे हैं बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। दो मोनोसेक्राइड्स को जोड़ने वाला जो बॉन्ड है वो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है। अगर 1000 मोनोसेक्राइड्स को आपस में जोड़ना हो तो कौन सा बॉन्ड होगा? हाँ जी, अगर 1000 मोनोसेक्राइड्स को आपस में जोड़ना हो तो कौन सा बॉन्ड होगा? दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, हजार मोनोसेक्राइड्स को अगर आपस में आपने कंबाइन करना हो, जोड़ना हो, कॉम्प्लेक्स किस्म की शुगर बनानी हो तो कौन सा बॉन्ड लगेगा? हाँ जी बच्चों, तो भी ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड लगेगा। Very good. यहां से एक चीज कंफर्म हुई कि ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड दो मोनोसेक्राइड्स को, ज्यादा सारी मोनोसेक्राइड्स को, जितनी मर्जी उनको जोड़ने के लिए लगेगा। इसका मतलब ओलिगोसेक्राइड में भी ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होगा, पॉलीसेक्राइड्स में भी ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होगा, मोनोसेक्राइड्स के अंदर ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड नहीं होगा क्योंकि वो अकेली शुगर है। अकेली शुगर को जोड़ने के लिए कोई मोनोसेक्राइड, कोई ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड नहीं लगता। ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड हमेशा मोनोसेक्राइड्स को जोड़ने के लिए यूज होता है। तो ओलिगो के अंदर भी होगा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड और पोली के अंदर भी ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होगा। तो पॉलीसेक्राइड बच्चों सबसे ज्यादा कॉम्प्लेक्स शुगर्स हैं, कॉम्प्लेक्स है, और पोली का मतलब इनके अंदर बहुत ज्यादा शुगर्स के यूनिट्स होंगे छोटे छोटे, इस तरह 1 2 3 4 5 6 7, बहुत बड़ी बड़ी चेन होंगी। हो सकता है ब्रांच चेन्स भी हो, बीच में से ब्रांचिंग भी निकल रही हो, ब्रांचिंग भी निकल रही हो, ठीक है, ब्रांचेस भी हो। तो जब इस तरह से आपके सामने बहुत ज़्यादा शुगर के यूनिट्स मिले तो इस तरह की जो आपके सामने बनेगी शुगर, उस शुगर का नाम पॉलीसेकेराइड होगा। देखें तो सही ज़रा, इस पॉलीसेकेराइड को ध्यान से देखें, इसमें 1 2 पता नहीं कितने ज़्यादा मोनोसेकेराइड के, ये ना कार्बन नहीं है, ये मोनोसेकेराइड की शुगर्स हैं छोटी छोटी जो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड के जरिए आपस में जुड़ी हैं। जब इस तरह से बहुत ज़्यादा शुगर्स आपस में मिलती हैं तो पॉलीसेकेराइड बन जाते हैं, और इस तरह के शुगर सबसे ज़्यादा अबंडेंट हैं दुनिया में। पॉलीसेकेराइड सबसे ज़्यादा पाई जाती हैं, ओलिगो और मोनो इतनी ज़्यादा नहीं पाई जाती।
चलें जी, तमाम स्टूडेंट्स आप कमेंट नहीं करेंगे किसी भी किस्म का, अच्छा कमेंट या बुरा कमेंट या दरमियाना कमेंट, किसी भी जो किस्म के कमेंट्स हैं, बातें हैं, वो नहीं करेंगे। आप सिर्फ मेरी बात सुनेंगे, ठीक है, क्योंकि ये मैं कह रहा हूँ, इसको रिक्वेस्ट समझें और बात मानें, ठीक है। अच्छे बच्चे जो होंगे आप में से, अच्छे बच्चे बात मानने वाले, वो कमेंट नहीं करेंगे इंशाल्लाह। नहीं जी, मोस्ट अबंडेंट है, कॉम्प्लेक्स हैं, और अगर हम देखें ये आमतौर पर ब्रांच्ड होते हैं, जिस तरह मैंने आपको ड्रॉ करके दिखाया, आमतौर पर ये ब्रांच्ड होते हैं। और नंबर 2, इनका कोई टेस्ट नहीं होता, they are tasteless. Carbon और शुगरें जितनी ज़्यादा मिलती जाती हैं, टेस्ट जो है वो ख़राब हो जाता है और टेस्ट ख़त्म हो जाता है। ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड इनमें भी होता है और वो थाउजेंड्स ऑफ सेवरल जो बहुत ज़्यादा सेवरल मोनोसेक्राइड्स के जो यूनिट्स हैं, बहुत ज़्यादा जो मोनोसेक्राइड के यूनिट्स हैं, उनको जोड़ा जाता है by the help of glycosidic bonds. तो एक नहीं, दो नहीं, चार नहीं, पांच नहीं, बल्कि सेवरल मोनोसेक्राइड्स होते हैं जो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड्स के ज़रिए आपस में जुड़ते हैं। यहाँ पे आपने कुछ और चीज़ें याद करनी हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, जो आपकी बुक में लिखी हुई हैं, कि इनका मॉलिक्यूलर वेट बहुत हाई होता है, क्योंकि देखिए इतनी बड़ी शुगर होगी तो मॉलिक्यूलर वेट भी बहुत ज़्यादा हाई होगा, हाई मॉलिक्यूलर वेट। और उसके अलावा पानी के अंदर ये बहुत कम सॉल्युबल हो सकते हैं, स्पेरिंगली सॉल्युबल, मतलब ना ही समझें आप, ना ही समझें, ठीक है। ले जी, स्पेरिंगली सॉल्युबल का मतलब है ना होने के बराबर, जो चीज बिल्कुल भी पानी में हल ना हो सकती हो, बहुत कम चांस हो, उसको बोलते हैं स्पेरिंगली सॉल्युबल। अच्छा, यहाँ पे मुझे एक और अचानक से बात याद आई, मुझे ना एक बच्चे ने कल या परसों मैसेज किया कि ये जो कमेंट्स वाला सिस्टम है ना, इसका कोई हल निकाला जाए। तो मैं सोचा क्या हल निकाला जाए, बंद तो करवा नहीं सकते, फिर क्वेश्चंस आप कैसे पूछेंगे। तो सबसे बड़ा हल यही है कि आप लोग जो है ना वो स्क्रीन बड़ी कर लिया करें, और जिस बच्चे ने कमेंट्स नहीं करने होते वो फुल स्क्रीन करके खाली लेक्चर सुना करें, आपको कमेंट्स से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है।
चलें जी, तो जो कमेंट्स कर रहे हैं उनको टाइम ज़ाया करने दें, उनका पहले भी काम यही था, अभी भी काम यही है। सो you don't worry, आप बड़ी स्क्रीन करें, फुल स्क्रीन करके लेक्चर सुनें, ठीक है। तो अब इसकी रह गई है एग्जाम्पल्स, ये आपने याद करनी है अच्छी तरह, एग्जाम्पल्स याद होंगी तो बात बनेगी। मशहूर एग्जाम्पल में स्टार्च है, ग्लाइकोजन है, सेल्यूलोज है, काइटिन है, ये सब के नाम याद कर लें। काइटिन है, उसके अलावा डेक्स्ट्रिन है, एगर है, ये सारी जो है ना ये पॉलीसेकेराइड की एग्जाम्पल्स हैं जो आपने याद करनी है। पेक्टिन भी है, काइटिन भी है, पेक्टिन भी है। इनमें से हमने पहली तीन को डिटेल से डिस्कस करना है, बाकियों को हमने डिटेल से डिस्कस नहीं करना। ये जो है जल्दी से आप लोग याद कर लें ताकि आप लोग जो है वो पता चल जाएगा। ये यहाँ बस बातें करने आते हैं, आप भी तो वही काम कर रहे हैं। जब आप कमेंट करेंगे तो मैं समझूंगा आप भी बातें ही कर रहे हैं, ठीक है। हमें पता है कौन बातें कर रहा है, कौन बातें नहीं कर रहा। सो ना किसी को बताने की ज़रूरत है, ना ही किसी को मना करने की ज़रूरत है। ये रिड्यूसिंग शुगर है या नॉन रिड्यूसिंग? ये बच्चों नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, ठीक है जी, नॉन रिड्यूसिंग है, ये रिड्यूसिंग नहीं है। अब हम कंपेयर कर लेते हैं स्टार्च, ग्लाइकोजन और नंबर 3 सेल्यूलोज को। इन तीनों को कंपेयर करेंगे ताकि हमें जो है ये वाला टॉपिक क्लियर हो जाए। इसको थोड़ा सा डिटेल से लिखते हैं, ठीक है। तबीयत मेरी ठीक नहीं है आज, सो ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे हम, जल्दी जल्दी जो है वो इसको ख़त्म कर देंगे। पहली जो एग्जांपल है स्टार्च, जिसको डिटेल से डिस्कस करना है। नंबर 2 है ग्लाइकोजन और नंबर 3 है सेल्यूलोज। ये लॉन्ग क्वेश्चन है, बहुत मरतबा रिपीट हुआ हुआ है, सो आपने इसको अच्छी तरह आज समझ लेना। लॉन्ग क्वेश्चन है। स्टार्च, सेल्यूलोज और ग्लाइकोजन। स्टार्च, सेल्यूलोज और ग्लाइकोजन। सबसे पहले बात करते हैं स्टार्च की। स्टार्च भी बच्चों पॉलीसेकेराइड है, ग्लाइकोजन भी पॉलीसेकेराइड है और सेल्यूलोज भी जो है वो पॉलीसेकेराइड है। आपने सबसे पहले ये बताना है कि ये कहाँ पर पाई जाती हैं। स्टार्च आपको मिलेगी ट्यूबर्स के अंदर, यानी कि आलू वगैरह के अंदर आपको मिलेगी। उसके अलावा सीड्स के अंदर, फ्रूट्स के अंदर मिलेगी आपको ये, फ्रूट्स के अंदर सीड्स के अंदर, ट्यूबर्स के अंदर ये आपको मिलेगी। ट्यूबर्स मीन वो जो आलू वगैरह नहीं होते नीचे ज़मीन के नीचे होते हैं, उनके अंदर आपको ये मिलेगी। और इसको आम तौर पर एनिमल्स खा के कार्बोहाइड्रेट्स हासिल करते हैं। ग्लाइकोजन आपको कहाँ मिलेगा बच्चों? हम ग्लाइकोजन को भी देख लेते हैं, ग्लाइकोजन कहाँ मिलेगा। ग्लाइकोजन आपको एनिमल्स के अंदर मिलेगा, एनिमल के लिवर के अंदर ये स्टोर होता है और एनिमल के मसल्स के अंदर ये आपको स्टोर हुआ मिलता है। ये भी पॉलीसेकेराइड। सेल्यूलोज आपको कहाँ मिलेगी? सेल्यूलोज आपको सेल वॉल में मिलेगी, cell wall of plants, plant की सेल वॉल में आपको सेल्यूलोज मिलेगी। और कॉटन इसकी प्योर फॉर्म है सेल्यूलोज की। कॉटन के कपड़े पहनते हैं ना, ये भी पौधे से बनते हैं, कपास के पौधे से बनते हैं जी। कॉटन के जो कॉटन है ये सारी ये कपास के पौधे से बनती है। तो वो जो कॉटन है वो सेल्यूलोज की प्योर फॉर्म है, मीन आपने सेल्यूलोज पहनी हुई होती है, ठीक है। आपने क्या पहनी हुई होती है? सेल्यूलोज पहनी हुई होती है। स्टार्च के बाद इनकी अकरेंस के बाद हम देखते हैं कि ये कौन सी मोनोसेकेराइड से मिलकर बने होते हैं। तो स्टार्च, ग्लाइकोजन और सेल्यूलोज तीनों ग्लूकोज यील्ड करते हैं, ग्लूकोज यील्ड करते हैं, तीनों से ग्लूकोज मिलती है। तीनों से क्या मिलती है? ग्लूकोज। जब इनके ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड टूट जाते हैं, हाइड्रोलिसिस होती है। हाइड्रोलिसिस मीन जब इनके ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड टूट जाते हैं तो ग्लूकोज के बहुत ज़्यादा यूनिट्स मिलते हैं। इसमें भी ग्लूकोज ही मिलते हैं, इसमें भी हमें ग्लूकोज के हज़ारों सैकड़ों यूनिट्स मिलते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है फ़र्क कहाँ पे आता है? फ़र्क ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड्स की नंबरिंग में आता है। 1 2 मैंने बताई थी ना, तो वहाँ पे फ़र्क आता है। चेन में फ़र्क आता है, चेन में फ़र्क आ जाता है, ठीक है। तो आपको इस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा जी, क्वेश्चंस पूछने से मैंने थोड़ी देर पहले बच्चों मना किया था, इसलिए जो है मैं आपके किसी क्वेश्चन का भी आंसर नहीं दूंगा। आखिरी 5 मिनट क्वेश्चन आंसर का सेगमेंट होगा, उसी में मैं आपके आंसर दूंगा, ठीक है जी। तो सारे क्वेश्चन लिख लें अपने, ऐसे ना बीच में बार बार डिस्ट्रैक्शन आती है, टॉपिक से बंदा हट जाता है। सारे क्वेश्चन एंड पे पूछेंगे, इस तरह बार बार प्रॉब्लम नहीं आएगी। यील्ड का मतलब है जब आप स्टार्च को तोड़ते हैं, ब्रेक डाउन करते हैं, तो आपको कौन सी चीज मिलती है? इसका मतलब ग्लूकोज मिलता है, तो ग्लूकोज उसकी यील्ड है, ग्लूकोज उसकी यील्ड है। एक पौधा है, पौधे के ऊपर फल लगते हैं, फल उस पौधे की यील्ड है, ठीक है।
लें जी, ग्लूकोज के बारे में आपको बता दिया। अब जो है मैं आपको बता देता हूँ इनकी जो सॉल्युबिलिटी होती है वो लिखी हुई है। सॉल्युबिलिटी में लें जी, सॉल्युबिलिटी में स्टार्च के हवाले से दो टाइप्स हैं, दो टाइप्स हैं आपकी बुक में लिखी हुई हैं। एक अमाइलोज स्टार्च और दूसरी जो इसकी टाइप होती है अमाइलोपेक्टिन स्टार्च। बच्चों ये दोनों स्टार्च हैं, अमाइलोज भी स्टार्च का नाम है और अमाइलोपेक्टिन भी स्टार्च का नाम है। दोनों स्टार्चेस हैं, ये भी स्टार्च हैं, ये भी स्टार्च हैं। फर्क ये है कि ये अनब्रांच्ड है, ये ब्रांच्ड है। तो इसके बारे में लिख लें, ये अनब्रांच्ड है यानी इसकी ब्रांचेस नहीं होती और इसकी ब्रांचेस होती हैं, जैसे मैंने शुरू में आपको डायग्राम बना के दिखाई थी, इसकी ब्रांचेस होती हैं। ये हॉट वाटर में सॉल्युबल हो जाती है, सॉल्युबल हो जाती है कब? जब पानी को गर्म किया जाए। लेकिन जो अमाइलोपेक्टिन होती है किसी भी पानी में सॉल्युबल नहीं होती। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है स्टार्च की टाइप्स का। ये भी स्टार्च है बच्चों, ये भी स्टार्च है। स्टार्च ने दो तरह की हो सकती है, अमाइलो स्टार्च भी हो सकती है और अमाइलोपेक्टिन स्टार्च भी हो सकती है। लें जी, इसके बाद आपको मैं ये बताऊं कि जो ग्लाइकोजन होता है इसकी आमतौर पर कोई टाइप्स नहीं होती और ये पानी में इनसॉल्युबल ही होती है, ये पानी में इनसॉल्युबल होती है। सेल्यूलोज भी पानी के अंदर इनसॉल्युबल होती है। सॉल्युबिलिटी आपको तीनों की जो है वो मैंने जो है वो बता दी। सेल्यूलोज और ग्लाइकोजन की जो फाइनल शेप होती है मॉलिक्यूल की वो डिफर कर जाती है, वो चेंज होती है। आपकी बुक में जो है ना ये बना हुआ है, एक स्ट्रक्चर बना हुआ है, आप देखें इसमें जो शीट्स बनती हैं, जो स्ट्रक्चर बनता है फाइनल, उस फाइनल स्ट्रक्चर के अंदर चेंजिंग आ जाती है। ठीक है, तो वो आपके लेवल पे नहीं है, मैं आपको हो सकता है शायद दिखा दूं, वो इमेज मेरे पास पड़ी हुई है, आपको जो है वो थोड़ी सी शो करवा देंगे। अब इनका करते हैं जी आयोडीन टेस्ट। जब इनका आयोडीन टेस्ट करते हैं तो स्टार्च का कलर मिलता है ब्लू, ब्लू कलर मिलता है आयोडीन के साथ, ग्लाइकोजन का रेड कलर मिलता है और सेल्यूलोज का कोई कलर नहीं मिलता जब उसका आयोडीन टेस्ट करते हैं। अब क्वेश्चन ये पैदा होता है कि आयोडीन टेस्ट क्या चीज़ है। आयोडीन टेस्ट समझने के लिए एक आपको डायग्राम समझाते हैं। आयोडीन टेस्ट लिख लें, आयोडीन टेस्ट क्या होता है। ये कार्बोहाइड्रेट्स में से इनको डिटेक्ट करने के लिए किया जाता है। डिटेक्ट का मतलब है उनको पहचानने के लिए। अगर ये आपके पास एक ट्यूब है, ये दूसरी ट्यूब है, ये तीसरी ट्यूब है, ए, बी और सी। आपको नहीं पता किसके अंदर स्टार्च है, किसके अंदर ग्लाइकोजन है और किसके अंदर जो है ना वो सेल्यूलोज है। You don't know, I don't know, किसी को भी नहीं पता। आप इसके अंदर क्या करेंगे, आयोडीन डाल के चेक करेंगे। आयोडीन, इसके अंदर भी आयोडीन डालें, इसके अंदर भी आयोडीन डालें, इसके अंदर भी आयोडीन डालें। बच्चों जिसके अंदर ब्लू कलर शो होगा वो स्टार्च होगी, जिसके अंदर रेड कलर शो होगा वो ग्लाइकोजन होगा, जिसके अंदर कोई कलर चेंज नहीं आएगा वो सेल्यूलोज होगा। ठीक है, तो ये चीजें जो है, आयोडीन टेस्ट जो है ये आपको करना पड़ता है डिटेक्ट करने के लिए कि उस ट्यूब के अंदर कौन सी पॉलीसेकेराइड है। यानी आपके पास अगर ये तीन ट्यूब है, ट्यूब नंबर 1, ट्यूब नंबर 2 और ट्यूब नंबर 3, आपको नहीं पता कि इस ट्यूब के अंदर कौन सा सैंपल है, स्टार्च का है, ग्लाइकोजन का या सेलुलोज का है। तो आप सिंपल उसको चेक करने के लिए आयोडीन टेस्ट करेंगे और आयोडीन टेस्ट जो है उससे पता चलेगा कि कौन सी ट्यूब के अंदर स्टार्च है, कौन सी ट्यूब के अंदर ग्लाइकोजन है और कौन सी ट्यूब के अंदर सेलुलोज है। सो ये कलर से पता चलेगा। लें जी, ये हो गया। अब ग्लाइकोजन के अंदर एक इंपॉर्टेंट चीज लिखी हुई है कि ग्लाइकोजन एनिमल स्टार्च है, यानी ये एनिमल्स के अंदर प्रेजेंट होती है। जिस तरह प्लांट्स के अंदर बहुत ज़्यादा स्टार्च है, इसी तरह एनिमल्स के अंदर ग्लाइकोजन है, तो उनको निक नेम दिया गया है एनिमल स्टार्च का। लेकिन ये स्टार्च नहीं है, ये स्टार्च नहीं है, इसको सिर्फ निक नेम एनिमल स्टार्च का दिया गया है। सेलुलोज के बारे में बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो लिखी हुई है कि सेलुलोज को डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम सेल्यूलेज है। लेज आमतौर पर एंजाइम के एंड पर आता है, तो जो सेल्यूलेज है ये सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करता है। ये आमतौर पर हर्बीवर्स के अंदर डाइजेशन होती है और वो भी उनका अपना एंजाइम नहीं होता, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का ये एंजाइम है। मसलन ये बैक्टीरिया का, यीस्ट का या प्रोटोजोआ का एंजाइम होता है। इसको समझ लें, इसको समझ लें अच्छी तरह कि किस तरह हर्बीवोर के अंदर सेलुलोज की डाइजेशन होती है। सबसे ज्यादा पौधों को हर्बीवोर्स खाते हैं। हर्बीवोर्स को मैं यहाँ पे समझाता हूं आपको। हर्बीवोर्स कौन हो सकता है? घोड़े हो सकते हैं, गोट्स, शीप्स, बकरियां, काउ, ये सब हर्बीवोर्स होते हैं। ये क्या करते हैं? ये सेलुलोज खाते हैं, मीन प्लांट्स खाते हैं। फॉर एग्जांपल अगर ये एक बकरी है, ये एक बकरी है, सपोज करें, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पे बना रहा हूँ। लें जी, अब ये खाती है प्लांट्स, ये प्लांट्स खाती है। ये क्या खाती है? प्लांट्स। ये जब प्लांट्स खा रही है बच्चों, इसका मतलब ये है कि इसकी बॉडी के अंदर सेल्यूलोज जा रहा है। कौन जा रहा है? प्लांट्स के अंदर सेल्यूलोज है तो इसकी बॉडी में सेल्यूलोज जा रहा है। इसकी गट के अंदर ना छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, मसलन इनकी गट के अंदर प्रोटोजोआ हो सकता है, यीस्ट हो सकते हैं वगैरह वगैरह। ये छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म इनकी बॉडी के अंदर होते हैं। ये क्या करते हैं, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम देते हैं। इसके पास अपना एंजाइम नहीं है, इस गोट के पास सेल्यूलेज नहीं है, इसको ये वाला एंजाइम प्रोटोजोआ देते हैं जो इनकी बॉडी के अंदर छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म के तौर पर रहते हैं। वो इसको डाइजेस्ट करने के लिए एंजाइम देते हैं सेल्यूलेज। इस तरह फिर ये गोट या ये जो हर्बीवर है ये सेल्यूलोज को डाइजेस्ट कर पाती है, वरना ये डाइजेशन नहीं कर पाती। ठीक है जी। अब अगर आपने कोई क्वेश्चन करनी है तो कर लें। सर स्पेरिंगली सोल्यूबल क्यों होते हैं पॉलीसेकेराइड? इनमें नंबर ऑफ बॉन्ड ज़्यादा है, इन्हें तो ज़्यादा सोल्यूबल होना चाहिए। नहीं, बॉन्ड्स के ऊपर डिपेंड नहीं करती इनकी सोल्यूबिलिटी। ठीक है, इनकी सोल्यूबिलिटी इसलिए कम है क्योंकि इनके अंदर यूनिट्स ज़्यादा हैं, तो वो बहुत ज़्यादा केमिस्ट्री की बातें स्टार्ट हो जाएंगी। खैर, नंबर ऑफ बॉन्ड्स का कोई लिंक नहीं है सोल्यूबिलिटी के लिहाज से। जब बहुत बड़ा मॉलिक्यूल होता है उसको पानी के अंदर डिसॉल्व होने में मुश्किल पेश आती है। अच्छा, और कोई क्वेश्चन? जूम पे क्लास बेटे, हमारा जूम का कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, हम लोग लाइव सेशन लेते हैं, there is no convenience in Zoom. हाँ जी, और कोई क्वेश्चन? और कोई क्वेश्चन? हर्बीवोर्स का मतलब होता है, हर्बीवोर्स का मतलब होता है जो घास खाते हैं। सर अमाइलेज होगा, आप अमाइलोज क्यों बोल रहे हैं? बेटे अमाइलोज ही होता है, स्टार्च की टाइप का नाम अमाइलोज है। अमाइलेज तो एंजाइम होता है जो स्टार्च को हजम करता है, वो एंजाइम है। ये स्टार्च का अपना नाम है अमाइलोज, इसकी टाइप है। अमाइलेज इसको हजम करने वाला एंजाइम होता है, ठीक है। चलें जी, और कोई क्वेश्चन? अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म किसी हर्बीवोर में नहीं होंगे तो फिर उनको जो है ये उनकी डाइजेशन सही नहीं होगी, लेकिन अल्लाह ताला ने रखे हुए हैं, ये निज़ाम चल रहा है। सारे हर्बीवोर्स के अंदर छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होते हैं, वो इसीलिए होते हैं ताकि वो उनको डाइजेशन करके दें।
अच्छा जी, और कोई क्वेश्चन? चलें जी, और कोई क्वेश्चन नहीं है, जल्दी से। ये कौन से सॉलिड होते हैं? पॉलीसेकेराइड हैं। ये आप कौन सा क्वेश्चन पूछ रहे हैं सर? अगर लॉन्ग में आए तो कौन सी हेडिंग बनाने? जी लॉन्ग में आए तो आपने क्या क्या करना है, मैं आपको ये थोड़ा सा रिवाइज भी कर दूं। लॉन्ग में आए सबसे पहले आपने इसकी प्रॉपर्टीज़ बतानी है, सारी प्रॉपर्टीज़ आपने लाइन वाइज लिखनी है, उसके बाद एग्जांपल्स लाइन वाइज लिखेंगे, फिर आप स्टार्च की हेडिंग बनाएंगे। स्टार्च की हेडिंग के अंदर आप सबसे पहले अकरेंस लिखेंगे, कहाँ पे पाई जाती है, उसके बाद यील्ड लिखेंगे, ये हेडिंग्स कॉमन है। उसके बाद टाइप्स आ जाएंगी, फिर आप आयोडीन टेस्ट की हेडिंग बनाएंगे, आयोडीन टेस्ट, ये भी तीनों में हेडिंग बनेगी, ये तीन हेडिंग्स तीनों के अंदर कॉमन होगी, और एक हेडिंग सोलोबिलिटी की होगी, सोलोबिलिटी, तो चार हेडिंग्स तीनों के अंदर कॉमन होंगी। आयोडीन टेस्ट का प्रोसेस आइंस का नहीं है, सिंपल टेस्ट है, सिर्फ ये कार्बोहाइड्रेट्स को डिटेक्ट करने के लिए किया जाता है। हाइड्रोलिसिस का मतलब तोड़ देना, पानी की मदद से तोड़ देना, तोड़ेंगे तो पता चलेगा ग्लूकोज बनती है कि नहीं बनती। इनके दरमियान डिफरेंस भी आ सकता है, लेकिन आमतौर पर यह लॉन्ग क्वेश्चन में आता है। डेक्स्ट्रिन क्या होता है? डेक्स्ट्रिन एक पॉलीसेकेराइड है बच्चों। डेक्स्ट्रिन ये खानों में इस्तेमाल करते हैं, जो बड़े बड़े होटल्स होते हैं ना, वहाँ खानों के अंदर डेक्स्ट्रिन डालते हैं फ्लेवर के तौर पे, एडिटिव्स के तौर पर डालते हैं। हाँ जी, ये मैं देख रहा हूँ एक दो दिन से ना ये कमेंटिंग ज़्यादा हो रही है, मैं इसको ब्लॉक करवा दूंगा, आप परेशान ना हो। हाँ जी, और कोई क्वेश्चन? अब क्वेश्चन आंसर का सेशन है, अब आप जो क्वेश्चन करना चाहें करें। इतना लंबा सर किसने लिखा हुआ है सवाल पूछे। पॉलीमर का मतलब होता है जो छोटे छोटे यूनिट से मिलकर बने, जैसे ये पॉलीसेकेराइड है। अगर लॉन्ग में आए तो स्ट्रक्चर बनाने नहीं बनाने, आप हेडिंग्स बनाएं, ठीक है। डेक्स्ट्रिन फूड एडिटिव होती है, ये खानों में डलते हैं, ठीक है, फूड एडिटिव है। शुगर है, ये एडिटिव है, खानों में डलती है जी। ब्लॉक कर देते हैं, ठीक है, टेंशन ना लें आप। हाँ जी, और कोई क्वेश्चन? होम शुगर कौन सी होती है? होम शुगर सुक्रोज होती है, उसको टेबल शुगर कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिड्यूसिंग है कि नॉन रिड्यूसिंग? ये नॉन रिड्यूसिंग है, पॉलीसेकेराइड जो है ये नॉन रिड्यूसिंग है।
हाँ जी, और कोई क्वेश्चन? टेस्ट सेशन के टाइम पे स्टार्ट होगा। ओलिगोसेकेराइड में कुछ रिड्यूसिंग होती हैं, कुछ नॉन रिड्यूसिंग, सो बोथ है। ओलिगोसेकेराइड में some are reducing and some are not. Brown sugar के बारे में इतने क्वेश्चन किसने किए हुए हैं? ब्राउन शुगर ये सुक्रोज ही होती है, उसी से ही बनती है। जो चीनी हम घर में खाते हैं ना वाइट वाली, उसी से ब्राउन शुगर बनती है। स्टार्च में दो हैं चीज़ें, एक अमाइलोज है और एक अमाइलोपेक्टिन है। अमाइलोपेक्टिन सोलुबल है और अमाइलोज सोलुबल है और अमाइलोपेक्टिन सोलुबल नहीं है। काइटिन भी पॉलीसेकेराइड है, यह फंजाई की सेल वॉल में होती है। चलें, काफ़ी बातें हो गई हैं, अब कोई क्वेश्चन रह गया तो कर ले, नहीं तो फिर इस लेक्चर को ख़त्म करते हैं, ठीक है। मैंने सिर्फ उन्हीं क्वेश्चंस के जवाब देने हैं जो टॉपिक से रिलेटेड है। एनिमल स्टार्च ग्लाइकोजन होती है, ठीक है, मैसेंजर पर रिप्लाई कर देंगे। पैक्टिन भी सेल वॉल में होती है, ठीक है, पैक्टिन भी सेल वॉल में होती है। रिड्यूसिंग और नॉन रिड्यूसिंग में डिफरेंस कैसे पता चलता है? जो दूसरे की रिडक्शन करवा दे वो रिड्यूसिंग है, जो ना करवाए वो नॉन रिड्यूसिंग है। स्पेरिंगली सोलुबल मीन बहुत कम soluble. Pectin is a polysaccharide जो कि सेल वॉल में होती है, प्लांट्स की सेल वॉल में होती है। चलें, तो इस सारे टॉपिक में मैंने क्या बताया आपको? मैंने बताया कि पॉलीसेकेराइड ऐसी शुगर हैं जो बहुत बड़ी हैं, बहुत ज़्यादा शुगर से मिलकर बनती हैं, लंबी लंबी, ये कॉम्प्लेक्स भी होती हैं, बहुत अबंडेंट हैं जी, ज़्यादा पाई जाती हैं, इनकी ब्रांचेज निकली हुई होती हैं, टेस्ट इनका कोई नहीं होता, और ये बहुत ज़्यादा मोनोसेकेराइड से मिलकर बनती हैं जिनके दरमियान ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड वेट इनका बहुत हाई होता है, और पानी में ये स्पेरिंगली मीन बहुत ही कम सोलुबल होती हैं। ये सारी एग्जांपल्स हो गई। फिर स्टार्च को डिटेल से बताया कि स्टार्च फ्रूट्स में होती है, सीड्स में होती है, आलू वगैरह में होती है, और जब इसको तोड़ते हैं, इसकी हाइड्रोलिसिस करवाते हैं, ग्लूकोज मिलता है। इसकी दो टाइप्स हैं, अमाइलोज अनब्रांच्ड है और पानी में सोलुबल हो जाती है हीट करने से, और अमाइलोपेक्टिन ये ब्रांच है और ये पानी में हल नहीं होती, और आयोडीन टेस्ट इसका ब्लू आता है। अगर ग्लाइकोजन को देखें तो ये लिवर में और मसल्स में होती है, मीन एनिमल्स में होती है, ये भी ग्लूकोज बनाती है। बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ग्लाइकोजन से ग्लूकोज बनता है, ये नाइन्थ में भी लिखा हुआ था, ग्लाइकोजन से ग्लूकोज बनता है, ये पानी में हल नहीं होती, और इसका आयोडीन टेस्ट रेड आता है। सेल्यूलोज प्लांट्स की सेल वॉल में होती है और कॉटन इसकी प्योर फॉर्म है। कॉटन जो हम कॉटन के कपड़े पहनते हैं वो बेसिकली सेल्यूलोज है। इसको तोड़ने से भी ग्लूकोज ही मिलता है, ये भी पानी में हल नहीं होती। अगर एक सवाल है मेरा बच्चों, ये देखें, अगर सेल्यूलोज पानी में हल होती तो क्या होता? बच्चों एक सवाल है, जल्दी से जवाब दो। अगर सेल्यूलोज पानी में हल हो सकती तो क्या होता? अच्छा, उसके बाद इसको हर्बीवोर्स में डाइजेस्ट किया जाता है with the help of enzyme, जिसका नाम सेल्यूलेज है। ये हर्बीवोर्स का अपना नहीं है, ये प्रोटोजोआ और यीस्ट वगैरह का होता है। और याद रखें कि ये फिर बदले में उससे भी खुराक वगैरह लेते हैं। हाँ जी, तो मेरा क्वेश्चन था स्टिल, अगर सेल्यूलोज डाइजेस्ट होती तो क्या होता? हम वेजिटेबल खाते हैं तो बेटे हमारे अंदर सेल्यूलोज हजम नहीं होता, हमारे अंदर सेल्यूलोज हजम नहीं होता, हम जो खाते हैं सेल्यूलोज वो निकल जाता है। हेडिंग्स मैंने बता दी, आप दोबारा सुन लें। हाँ जी, अगर सेल्यूलोज हजम होता तो क्या होता, सॉल्युबल होता तो क्या होता? तो बच्चों याद रखो, अगर सॉल्युबल होता ना तो जो भी कॉटन के कपड़े पहनते, पानी गिरने से कॉटन हल हो जाती, डिसॉल्व हो जाती। हम कॉटन के कपड़े पहनते हैं ना, और कॉटन में मैंने बताया सेल्यूलोज होता है, कॉटन में क्या होता है, सेल्यूलोज। तो जो जो कॉटन के कपड़े पहनते उनके ऊपर पानी लगते ही वो हल हो जाते, ठीक है। तो आप कपड़ों के ऊपर पानी गिरते ही देखते हैं कि वो कपड़े गायब, पानी में हल हो गए हैं। इसलिए अल्लाह ने कुछ चीज़ें रखी हैं जो पानी में हल नहीं होती, हमारा ही फ़ायदा है। तो ये था आज का लेक्चर, दोबारा सुन सकते हैं आप लोग जो लोग लेट आए हैं। इंशाल्लाह कल हम यहीं से आगे चलेंगे। कल मुझे मैसेंजर पर याद भी करवाइएगा, मैं आपके टेस्ट भी चेक कर दूंगा, ठीक है। तो अगर हल होता तो बाकी आपके जवाब भी ठीक है, लेकिन ये है कि कपड़े पहनते तो वो डिसॉल्व हो जाते। तो दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल भी रखिएगा और।